हेलो नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी का rpsc adda के आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। राइट, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आप सभी के लिए लेकर आया हूं मैं। राइट, वो अपडेट ये है कि RPSC ने जितने भी एग्जाम्स है, RPSC आरएस समेत जितने भी पांच भर्ती परीक्षाएं जो होने वाली है, राइट, उनमें पांचवें विकल्प की शुरुआत करने जा रहा है। आपने चार विकल्प तो देखे होंगे, ए बी सी डी, अ ब स द, लेकिन ये पांचवा विकल्प क्या है? ये पांचवा विकल्प किस प्रकार से होगा, ये संशय सभी के मन में बना हुआ है, हमारे भी मन में बना हुआ है, लेकिन ये क्या है, क्यों है, ऐसा क्यों किया गया है, ये अपडेट मैं लेकर आया हूं। बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि इस प्रकार की अपडेट्स आपको रोजाना मिलती है हमारे यूट्यूब चैनल पर। इससे, इसके अलावा कई सारी चीजें हम हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको प्रदान करते हैं। आप यदि किसी प्रकार के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल rpsc adda के चैनल को ज्वाइन करें। यहाँ पर कॉमर्स से रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनकी तैयारी एक सिलेक्शन ओरिएंटेड तैयारी कराई जाती है। राइट, तो बने रहिए आगे भी इस वीडियो में। राजस्थान लोक सेवा आयोग ओएमआर शीट में पांचवें विकल्प की शुरुआत करने जा रही, जा रही है आने वाली पांच परीक्षाओं के लिए। राइट, तो आने वाली कौन सी परीक्षा है वो भी मैं बताऊंगा, लेकिन राजस्थान लोक सेवा आयोग ने ओएमआर जो बेस्ट जो होता है हमारा, राइट, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होते हैं उनके लिए पहले तो चार ऑप्शन होते थे, राइट, पहले चार ऑप्शन होते थे, लेकिन अब पांचवें ऑप्शन की तैयारी कर रहे हैं, फिफ्थ ऑप्शन लाने की कवायद शुरू कर चुका है RPSC. राइट, तो आने वाली जो भी पांच भर्ती परीक्षाएं होने वाली है उनके लिए ये ओएमआर में पांचवा विकल्प देंगे कौन, RPSC अपने एग्जाम्स में। राइट, तो ये बहुत बड़ा संशय है। अब तक आपने चार विकल्प तो देखे होंगे, अ ब स द क्वेश्चन आता है, उसमें चार ऑप्शन होते हैं, उन चार ऑप्शंस में से एक आपका आंसर होता है। लेकिन अब क्या होगा, क्या वो और या फिर नॉन ऑफ द अबव या फिर both of them, both of above, right, इस प्रकार के ऑप्शन देंगे, या फिर किसी प्रकार से ऐसा ऑप्शन दे सकते हैं कि आपके पास चार हैं, राइट, आपके पास ए बी सी डी ये चार ऑप्शन है, इनमें से कोई दो उत्तर आपके सही हैं, राइट, तो आपको फिफ्थ ऑप्शन दे दिया ई, ऊपर में से A and D both, right. मान लीजिए यहां पर एक्स वाई जेड क्यू ये आपके उत्तर हैं, राइट। इन्होंने कह दिया ए एंड डी बोथ, यानी कि ए और डी ये दोनों ही आंसर हो सकते हैं आपके क्वेश्चन के। यानी कि अब आपको थोड़ी मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। आपको मेहनत ज्यादा इसलिए करनी पड़ेगी क्योंकि आपको ए ऑप्शन भी पता होना चाहिए, डी ऑप्शन भी पता होना चाहिए। यानी कि आपको जो प्रश्न है, आपका जो क्वेश्चन है, उसका आंसर बेसिकली क्या होता है, आप तुक्का नहीं मार पाएंगे। आप तुक्का नहीं मार पाएंगे क्यों? क्योंकि आपको दो ऑप्शन दे देंगे मान लीजिए, और यहां पर आ गया कि ई वाला फिफ्थ ऑप्शन है कि A and D both are correct, यानी कि दोनों ही सही है, तो आप उस समय पर कंफ्यूज हो जाएंगे। कंफ्यूजन ये रहेगा कि ए सही है, डी सही है या दोनों सही है। यदि आपने कंसेप्ट को पढ़ा होगा, राइट, मैं अब भी कह रहा हूं, यदि आपने अपने कंसेप्ट को क्लियर किया है, राइट, यदि आपने कंसेप्ट को क्लियर किया है तभी आप अपना उत्तर करेक्ट कर पाएंगे, राइट। अपना आंसर को करेक्ट करना तभी पॉसिबल होगा जब आपने कंसेप्ट को क्लियरली पढ़ा है, राइट। और कंसेप्ट को क्लियरली पढ़ेंगे आप तो कभी नहीं भूलेंगे आप, राइट। आपने जो पढ़ा है अगर कंसेप्ट वाइज पढ़ा है तो जिंदगी में कभी नहीं भूलेंगे। यदि आपको नींद में भी उठाकर कोई पूछ लेगा तो आप उसका जवाब दे पाएंगे। यदि आपने डायरेक्टली पढ़ा है, ऐसा सोचा है कि एग्जाम ही तो क्लियर करना है, तुक्का तुक्का मार के आ जाएंगे, तो यदि इस प्रकार की आपकी सोच है तो आपको बदलनी पड़ेगी, क्योंकि अब अगर फिफ्थ ऑप्शन आता है और इस प्रकार का ऑप्शन आता है तो कहीं ना कहीं तकलीफ होने वाली है विद्यार्थियों को, राइट। तो आप जो भी पढ़ें, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करें उसको आप कंसेप्ट से पढ़ें, राइट, आप मन लगाकर पढ़ें, डेडिकेशन से पढ़ें, मोटिवेशन से पढ़ें, क्योंकि आप सिर्फ उस एग्जाम के लिए नहीं जा रहे हैं, आप पूरा का पूरा एक डिपार्टमेंट को क्या करेंगे, वहां पर लीड करेंगे, आने वाले अभ्यर्थियों को भी लीड करेंगे। आपका सिलेक्शन होता है तो आपका चेहरा एक मोटिवेशन बनकर आएगा, तो आप दूसरों को सीख दे सके, दूसरों को सिखा सके, उतना जरूर पढ़ें, नॉलेज के लिए पढ़ें, और नॉलेज के लिए पढ़ेंगे तो सिलेक्शन बिल्कुल होगा, ये बात हमेशा ध्यान रखिए, राइट। राजस्थान लोक सेवा आयोग का प्रेस नोट आया था 11 सितंबर 2023 को, राइट। आयोग ने कहा कि भविष्य में आयोजित की जाने वाली सभी लिखित वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं में, राइट, वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं मतलब कि मल्टीपल चॉइस बेस्ड जो आपके पेपर होते हैं उनकी बात की जा रही है, वहां पर किसी का प्रश्न का उत्तर नहीं दिए जाने के संबंध में अभ्यर्थी से पुष्टि करवाए जाने हेतु ओएमआर उत्तर पत्रक में पांचवा विकल्प दिए जाने का निर्णय लिया है। यहां इन्होंने कहा है कि परीक्षाओं में किसी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया जाए। यदि आपने किसी प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है, राइट, आप नहीं देना चाहते हैं, देखो यहां पर क्लियर कर दिया इन्होंने कि वो पांचवा ऑप्शन क्या होगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि यहां पर A B C D E, यहां पर एक गोले होते हैं आपके ओएमआर शीट में, राइट। तो पहले क्या करते थे आप, पहले तो आप क्या करते थे कि आप मान लीजिए क्वेश्चन नंबर एक है, तो प्रश्न का पहले आप यदि प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहते थे।
तो आप ब्लैंक छोड़कर आते थे, राइट। आप क्या करके आते थे, ब्लैंक छोड़ के आते थे। लेकिन अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, आपके पास ऑप्शन है ऑप्शन ई, राइट। तो ऑप्शन ई, और मैं यहां पर इसको ऑप्शन ई नहीं बोलकर ऑप्शन फिफ्थ कहूंगा। ऑप्शन फिफ्थ क्या कहेगा, यदि आप ब्लैंक छोड़ना चाहते हैं तो ऑप्शन फिफ्थ को क्या करेंगे आप, फिल करेंगे, राइट। तो क्या ऐसा सिस्टम क्यों लाया गया, यानी कि ऐसा इसलिए लाया गया, यदि आप सभी ब्लैंक छोड़ देते हैं, राइट, तो नकल नकल करने वाले जो गिरोह होते हैं वो क्या करते हैं आपकी तरफ से, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं आपकी तरफ से, यानी कि कुछ लोग होते हैं जो नकल गिरोह का सहाय सहायता लेते हैं एग्जाम क्लियर करने के लिए, तो उनको यहां से मौका मिल जाता है, वो आंसर देख लेते हैं। तो पहले तो ए से डी तक होता था, वो यहां पर फिल कर देते थे कि हाँ जी बी ऑप्शन सही है, और किसी भी विद्यार्थी, किसी भी अभ्यर्थी जो नकली अभ्यर्थी होता था उसका सिलेक्शन हो जाता था, राइट, नकल गिरोह के माध्यम से। तो नकल की रोकथाम करने के लिए राजस्थान सरकार ने, राइट, डिपार्टमेंट ने, RPSC ने ऑप्शन फिफ्थ लाए हैं, राइट। फिफ्थ ऑप्शन की यहां पर नीड यहां महसूस हुई, जरूरत महसूस हुई, राइट। तो फिफ्थ ऑप्शन को फिल करना पड़ेगा। यानी कि अब मुझे, पहले तो मुझे क्या होता था कि मुझे अगर किसी ऑप्शन आंसर, किसी का प्रश्न का आंसर नहीं देना है तो मैं पूरे उस जो क्वेश्चन का जो फॉर्मेट होता था उसको मैं फिल नहीं करता था, ब्लैंक छोड़ देता था, क्योंकि मुझे ये नहीं करना है। यदि आप गलत उत्तर भर दोगे तो इसका माइनस मार्किंग हो जाएगी, तो मैं उसे खाली छोड़ देता था पहले। लेकिन अब क्या होगा, ऑप्शन नंबर ई दे देंगे या फिर कुछ और भी दे देंगे, फिफ्थ ऑप्शन उसे फिल करेंगे और उसको फिल करने के बाद पता लग जाएगा कि आप इस इस प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहते थे, आपने ये प्रश्न ब्लैंक छोड़ा है, राइट। तो ये ब्लैंक छोड़ा है तो ना तो आपकी माइनस मार्किंग होगी और ना ही उसका कोई मार्क्स मिलेगा, क्योंकि आपने फिफ्थ ऑप्शन को क्या किया है, फिल किया है। तो मैं यदि आपके यहाँ पर ई ऑप्शन को फिल करूंगा तो इसका मतलब क्या होगा, आपने एक क्वेश्चन को ब्लैंक छोड़ा है, आप इसका उत्तर नहीं देना चाहते हैं, आप कंफ्यूजन में हैं, राइट, आप कंफ्यूजन में हैं, इसलिए आप इसका उत्तर नहीं देना चाहते हैं, तो आपको घबराना नहीं है। फिफ्थ ऑप्शन ऐसा कुछ नहीं है कि ए और बी बोथ वाला होगा, यहां पर क्लियर कर दिया है नोटिफिकेशन में, राइट, आपको डरना नहीं है। ये तो मैं आपको एग्जाम्पल बता रहा था। तो फिफ्थ ऑप्शन यहां पर क्या है कि यदि अभ्यर्थी किसी प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता है तो अभ्यर्थी से पुष्टि करवाने के लिए, राइट, कंफर्म करवाने के लिए कि अभ्यर्थी ने कंफर्म किया है कि मैं इस प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता हूं, मैं इसीलिए फिफ्थ ऑप्शन को फिल कर रहा हूं, आप इस प्रश्न को ब्लैंक मानिए, इसका न तो माइनस मार्किंग करें और न ही कोई इसका मार्क्स मुझे मिले, राइट। तो इस प्रकार के लिए आयोग द्वारा निर्णय लिया गया।
और इस प्रकार से निर्देश जारी कर दिए गए हैं, राइट। तो कॉलेज शिक्षा विभाग की जो सहायक आचार्य परीक्षा होने वाली है, राजस्थान राज्य में अधीनस्थ सेवा की संयुक्त प्रतियोगी परीक्षाएं होने वाली है, विधि एवं विधिक कार्य विभाग की ओर से कनिष्ठ विधि अधिकारी परीक्षा होने वाली है, पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग की खोज एवं उत्खनन अधिकारी और संग्रहाध्यक्ष परीक्षा तथा भू जल विभाग की सहायक अभियंता परीक्षा में ये सब कुछ जो परीक्षाएं हैं मैंने नाम लिए हैं यहां से लेकर यहां तक लगभग पांच परीक्षाओं में इस वाले सिस्टम को लागू किया जाएगा, फिफ्थ ऑप्शन को, राइट। और इस ऑप्शन को लागू करने के बाद चेक करेंगे कि इसकी एक्यूरेसी कितनी बैठ रही है और एक तरह से बहुत अच्छा है, बहुत ही ज्यादा अच्छा है अभ्यर्थियों के लिए जो मेहनत करके जाते हैं, नकल गिरोह पकड़े जाते हैं, वो एग्जाम कैंसिल हो जाते हैं। उससे तो बेहतर है कि फिफ्थ ऑप्शन आ जाएगा, आप फिफ्थ ऑप्शन को फिल कर देंगे, राइट। फिल कर देंगे तो आपकी ओएमआर शीट में कहीं जगह खाली नहीं है, नकल करने वाले नकल करेंगे कैसे, राइट, नकल करने वाले नकल करेंगे कैसे। तो ये फिफ्थ ऑप्शन को आपने फिल कर दिया तो क्या हो जाएगा, ये फिफ्थ ऑप्शन को फिल करने के बाद वो जो क्वेश्चन है आपने ब्लैंक छोड़ दिया, ये सिद्ध हो जाएगा। ये राजस्थान सरकार ने डिसाइड किया है अपने प्रेस नोट में, राजस्थान लोक सेवा आयोग ने। आयोग ने इन भर्तियों के नोटिफिकेशन जून, जुलाई और अगस्त में जारी किए थे। अब आयोग ने शुद्धि पत्र जारी करके लिए करने के बाद इन्हें वापस से शुद्धि पत्र जारी करने के बाद कहा है कि ये जो भर्ती परीक्षाएं होने वाली है उनके ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम में अब ओएमआर शीट में पांचवा विकल्प भी क्या किया जाएगा, ऐड किया जाएगा, राइट। तो ये आपको मैं बता चुका हूं। तो ये सब कुछ जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि फिफ्थ ऑप्शन क्या होगा। फिफ्थ ऑप्शन इसलिए होगा कि आप ब्लैंक छोड़ रहे हैं क्वेश्चन को, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, फिफ्थ ऑप्शन को फिल करेंगे। यदि आप फिल नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं माइनस मार्किंग की जाती है, या फिर हो सकता है आपका क्वेश्चन पेपर रिजेक्ट कर दिया जाए। ऐसा भी कुछ आया था कि 10 से ज्यादा यदि आप ब्लैंक छोड़ देते हैं, किसी भी प्रकार का जो फिफ्थ ऑप्शन है वो फिल नहीं करते, तो आपका क्वेश्चन पेपर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आप एक तरह से एब्सेंट माने जाएंगे, राइट। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि अगर आने वाले एग्जाम में फिफ्थ ऑप्शन आता है, यदि आप किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना चाहते हैं तो आप फिफ्थ ऑप्शन को फिल करेंगे, राइट। ये आपको ध्यान में रखना है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी मैं दे देना चाहता हूं कि RPSC adda ने एमपी में भी अपना एक कोर्स लॉन्च किया था, एमपी वर्ग ए के, एमपी वर्ग ए कॉमर्स के छात्रों के लिए। जैसा कि हमारे यहाँ rpsc 1st grade होता है, वैसे ही यहाँ पर एमपी में यह फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम था। इसका प्री का जो रिजल्ट था वो आ चुका है। उसमें मनीषा पाटीदार जी, मुकेश सिंह जी, प्रज्ञा शर्मा जी, नीलेश जी, संजय जी, राधिका जी, शैलू जी, रामकिशन जी, दीपक जी, रीता जी, इन सभी का लगभग 10 से भी ज्यादा अभ्यर्थियों का सिलेक्शन हुआ है। RPSC adda की टीम को बहुत बहुत बधाई। RPSC adda की टीम के द्वारा इन सभी को बहुत बहुत बधाई। और RPSC adda चैनल के जितने भी सब्सक्राइबर हैं उन सभी की तरफ से आपको एमपी वर्ग ए कॉमर्स प्रीलिम्स रिजल्ट में क्लियर होने के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपके मंगलमय भविष्य की हम कामना करते हैं। आप आगे बढ़ते रहिए और भी लोगों के लिए मोटिवेशन का जरिया बनिए। आप देश के आने वाले भविष्य हैं और यदि आप टीचर हैं तो आप आने वाले देश के भविष्य के लिए भी और एक बहुत बड़ी सीख बनेंगे, एक बहुत बड़ी नींव बनेंगे। तो ये मैं शुभकामनाएं देना चाहूंगा एमपी वर्ग ए के छात्रों के लिए, राइट। और एक और बड़ी खबर, RPSC स्कूल व्याख्याता वाणिज्य का भी रिजल्ट जारी हो चुका है। RPSC 1st grade commerce का रिजल्ट जारी हो चुका है। अंतिम रूप से चयनित होने पर आप तीनों को बहुत बहुत बधाई। अब तक की जानकारी में हमें पता लगा है कि rpsc adda से पढ़कर आप तीनों का सिलेक्शन हुआ है। यदि इस वीडियो के माध्यम से जो भी छात्र सुन रहे हैं, राइट, जो सुन पा रहे हैं मुझे, राइट, यदि आपका भी rpsc adda से पढ़कर किसी भी प्रकार से पढ़कर, यानी कि आपने टेस्ट सीरीज परचेज की हो या फिर हमारा कोर्स परचेज किया होगा या फिर यूट्यूब के माध्यम से पढ़ा हो, तो आप हमें ब-, जरूर जरूर बताएं। हमें बहुत बहुत ज्यादा खुशी होगी कि आपने rpsc adda से पढ़कर अपना चयन सुनिश्चित किया है RPSC 1st grade के लिए, राइट। ये बहुत ही ज्यादा बड़ी खुशी की बात है। अशोक गहलोत जी ने रैंक नंबर 14 हासिल किया है और राजस्थान में, जो जोधपुर के निवासी है, राइट। रैंक नंबर 92 आया है शंकर लाल जी का, जो जयपुर के निवासी हैं, और रैंक नंबर 95 आया है सीमा यादव जी का, जो राजसमंद के निवासी हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं rpsc adda की टीम की ओर से, rpsc adda के सभी सब्सक्राइबर की ओर से, राइट। तो इसी प्रकार से आप आगे बढ़ते रहिए, ये हमारी बहुत बहुत मंगल कामना है ईश्वर से। यही हमारी प्रार्थना है कि आप सभी जो वीडियो देख रहे हैं, जिस भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, उनमें आपका सिलेक्शन हो। आपका सिलेक्शन हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात है। हम आपके लिए ही दिन रात मेहनत करते हैं, आपको पढ़ाते हैं, नए नए सेशंस लेके आते हैं, एमसीक्यू लेके आते हैं, कभी टेस्ट सीरीज लेकर आते हैं। हमारी एप्लीकेशन पर वो सब कुछ मौजूद है, आप वहां जाएं, देखें। रिस्पेक्टिव एग्जाम के लिए रिस्पेक्टिव कोर्सेज हमने लॉन्च कर रखे हैं, तो बेशक आप तैयारी करिए, डट कर तैयारी करिए, पूरे मोटिवेशन से तैयारी करिए, किसी प्रकार से आप डगमगाइए मत। ये छोटी मोटी चीजें जीवन में होती रहेंगी, आपको लक्ष्य हासिल करना है तो बड़ा कदम जरूर उठाना पड़ेगा, राइट। एक और बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन देना प-, चाहूंगा मैं आपको कि यदि आपने हमारे चैन-, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आज ही करें। rpsc adda के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां पर आपको सबसे पहले न्यू जॉब अपडेट मिलता है, फ्री नोट्स एंड पीडीएफ वहां पर आपको मिलते हैं, आप जाकर देख सकते हैं कई प्रकार के एग्जाम के लिए, और सब्जेक्ट वाइज हम वहां नोट्स अपलोड करते हैं। रेगुलर क्लासेस का अपडेट वहां आपको मिलेगा, कई सारे क्विज हम वहां अपलोड करते हैं, पीडीएफ अपलोड करते हैं क्वेश्चन आंसर की, राइट, एमसीक्यूज हम वहां पर अपलोड कर रहे हैं हम रेगुलर बेसिस पर, पोल्स अपलोड करते हैं। बहुत सारी एक्टिविटी rpsc adda के द्वारा की जाती है कॉमर्स के विषय में, राइट। कॉमर्स का जो भी डोमेन है उसके रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट आते हैं उसके रिलेटेड जो भी जानकारी वो आप लेना चाहते हो तो rpsc adda टेलीग्राम चैनल से जुड़ें, राइट, जल्द से जल्द जुड़ें।
राइट। तो thank you so much video में बने रहने के लिए। मेरा तो यही कहना है कि आप बने रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much, have a great day.